तो अगर आपको अपना HDFC Bank का जो डेबिट कार्ड होता है या ATM Card होता है जिसे आप अपना मनी विड्रॉल्स करते हैं, आप उसके ज़रिए भी अपना जो Debit card EMI है फैसिलिटी ले सकते हैं। मतलब ये क्रेडिट कार्ड से नहीं, आप डेबिट कार्ड भी ये फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। ये बहुत पहले से HDFC Bank और भी कई सारे बैंक हैं जो प्रोवाइड करते हैं। तो जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल में और टाइटल में देखा होगा, तो यहाँ पे मैं बेसिकली आपको दो तरीक़ों से दिखाऊंगा कि कैसे आपको जो अपना HDFC Bank का EMI Eligibility है, आपका मतलब कितना लोन सैंक्शन हुआ है, मतलब कितने तक का आप अपने डेबिट कार्ड से कुछ भी आइटम परचेज़ कर सकते हैं फ्लिपकार्ट से, अमेज़न पे और भी बहुत सारे साइट हैं। तो चलिए यहाँ पे दिखाता हूँ कि कैसे आपको अपना डेबिट कार्ड का EMI Eligibility check करना है। तो दोनों प्रोसेस से दिखाऊंगा, एक है जो पहला SMS के ज़रिए, तो उसके ज़रिए भी करके दिखाऊंगा, और एक HDFC Bank official site है उसमें भी जाके मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे करते हैं। तो चलिए हम चलते हैं अपने फ़ोन स्क्रीन पे। तो यहाँ पे देखिए हम आ गए अपने फ़ोन स्क्रीन पे। फ़ोन स्क्रीन पे आने के बाद आपको बेसिकली क्या करना है, पहले आपको अपना मैसेज खोल लेना है। तो चलिए यहाँ पे मैं अपना मैसेज खोल लेता हूँ। मैसेज खोलने के बाद आपको क्या करना है, एक मैसेज टाइप करना है। तो मेरे स्क्रीन पे यहाँ पे देखिए नंबर फ्लैश हो रहा है, आपको कुछ इस तरह का यहाँ पे टाइप करना है। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको टाइप करके दिखा देता हूँ कि कैसे आपको यहाँ पे टाइप करना है। तो यहाँ पे देखिए आपको देखिए रेसिपेंट में क्या डालना है, मतलब यहाँ पे जो भी आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स है, मतलब किसको आप भेजना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पे डाल दें रेसिपेंट में। तो चलिए यहाँ पे मैं नंबर डाल देता हूँ। तो आपको ये नंबर डालना है, मेरे स्क्रीन पे भी फ्लैश हो रहा है, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं 5676712, ये नंबर टाइप करने के बाद आपको देखिए नीचे यहाँ पे मैसेज में यहाँ पे सिंपली टाइप करना है माई HDFC, पूरा कैपिटल लेटर्स में रहना चाहिए, तो आप इस बात का ध्यान रखें, स्मॉल लेटर्स में ना दें। तो यहाँ पे देखिए माई HDFC type करने के बाद आपको जस्ट यहाँ पे सेंड के ऊपर क्लिक करना है। तो एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, अगर मान लीजिए आपका जो अनलिमिटेड पैक रहता है, मंथली पैक या थ्री मंथ का या फोर मंथ का, उस पैक के ज़रिए अगर आप अपना जो मैसेज भेजना चाहें वो भेज नहीं पाएंगे, तो आपको नॉर्मली रिचार्ज कराना पड़ेगा पहले। तो इस पर मैसेज के लिए आपको थ्री पॉइंट फाइव या फोर रुपीज़ कुछ ऐसे चार्ज किया जाता है, तो आप इस बात का ध्यान रखें, पहले रिचार्ज कर लें उसके बाद ही आप अपना मैसेज भेज पाएंगे। तो चलिए यहाँ पे सेंड के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए सेंड के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको बैक चले जाना है, कुछ मिनट के कुछ सेकंड्स के लिए आपको इंतज़ार करना है। तो आप जैसे ही बैक जाएंगे तो देखिए मेरा यहाँ पे कुछ इस तरह का मैसेज आएगा आपको, you are pre approved for consumer durable 2.4 lakhs, last digit जो डेबिट कार्ड का है 8787 है। और यहाँ पे देखिए टू व्हीलर लोन का जितनी भी एलिजिबिलिटीज़ रहेंगी आपको यहाँ पे पर्टिकुलरली दिखा देगा। तो आपको इस तरीके से देखना है। तो ये पहला मेथड है चेक करने का। तो आप यहाँ से उसके बाद जाके जैसे ही आप अपना डेबिट कार्ड का एलिजिबिलिटी चेक करते हैं उसके बाद जाके आप कहीं पर भी परचेस कर पाएंगे। अब दूसरा मेथड आपको दिखाता हूँ। तो बेसिकली आपको करना क्या है, पहले अपना जो भी ब्राउज़र आप यूज़ करते हैं उसे ओपन कर लें। ओपन करने के बाद देखिए आपको यहाँ सर्च बार में जो गूगल सर्च बार आता है या या बिंग सर्च ब्राउज़र, तो कोई भी ब्राउज़र जो आप यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे आपको टाइप करना है HDFC Bank. HDFC Bank type करने के बाद आपको देखिए सर्च करना है। आप जैसे सर्च करेंगे जो HDFC का ऑफिशियल साइट है आपको इसमें जाना है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग मेरे स्क्रीन पे, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है HDFC में या नेट बैंकिंग में। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए आप जो HDFC Bank official site है उसके होम पेज पे आ जाएंगे। कुछ इस तरह का दिखेगा आपको। तो पहले जो पॉपअप है आप उसे बंद कर दें, जो भी पॉपअप आ रहा है आपके स्क्रीन पे। तो यहाँ पे देखिए मैं क्लोज़ करता हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पे आस्क ईवा एक ऑप्शन दिखेगा आपको, एक लेडी रहेगी, मतलब ये बॉट की तरह काम करता है। तो यहाँ पे आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको बेसिकली क्या करना है, जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है यहाँ पे आप क्लिक कर दें, ओके पे क्लिक कर दें।
ओके पे क्लिक करेंगे तो देखिए हम आस्क ईवा के पेज पे आ गए हैं। यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे देखिए स्टार्ट ए कॉन्वर्जेशन में आपको यहाँ पे टाइप करना है debit card EMI eligibility check. आप जैसे यहाँ पे टाइप करेंगे तो आपको सजेशंस आ जाएगा ऊपर। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट सजेशन मेरा यहाँ पे है eligibility for debit card EMI। आपको यहाँ पे फर्स्ट क्लिक करना है eligibility for debit card EMI। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपको पहले अपना जो HDFC Bank से रजिस्टर मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पे डालना है। तो यहाँ पे मैं अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। रजिस्टर मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको क्या करना है, आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी के आपको डालना है। तो चलिए यहाँ पे मैं सेंड के ऊपर क्लिक करता हूँ। सेंड के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए जो मेरा नंबर है वो प्रोसेस हो रहा है। अब यहाँ पे ओटीपी जाएगा तो यहाँ पे ओटीपी डालने के लिए बोलेगा मुझे। तो चलिए यहाँ पे मैं अपना ओटीपी डाल देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं अपना ओटीपी डाल चुका हूँ। ओटीपी डालने के बाद देखिए आपको सेंड के ऊपर क्लिक कर देना। आप जैसे सेंड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे कंग्रेचुलेशन, जो सेम जो नॉर्मल मैसेज में मेरे को आया था वही पूरा डिटेल्स यहाँ पे आएगा। तो यहाँ पे देखिए मेरा डेबिट कार्ड डिटेल्स है एट सेवन एट सेवन और यहाँ पे देखिए टू पॉइंट फोर लैक्स का यहाँ पे लिमिट है मेरा। तो आपको मैंने दोनों प्रोसेस से दिखाया कि कैसे आपको चेक करना है। तो आप कोई भी एक मेथड अप्लाई करके आप जाके चेक कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आपका जो डेबिट कार्ड का EMI Eligibility है आपको चेक करना है HDFC Bank में। तो अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम है, डाउट हुआ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं बैंकिंग से रिलेटेड वीडियोस, यूट्यूब से रिलेटेड वीडियोस और टेक से रिलेटेड वीडियोस लाते रहता हूँ। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे वीडियोस लाते रहता हूँ। तो तब तक के लिए बाय बाय, हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।